हे गाइस, जय Mahakal, welcome to your channel MP आरंभ। आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, निरंतर अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। हमने MPPSC Pre के लिए कुछ टेस्ट स्टार्ट किए हैं, जो कि हम टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं Smikshainstitute की। यदि गाइस आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ गाइस पहले चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने प्यारे प्यारे फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। आज हम पढ़ेंगे टेस्ट नंबर नाइन, जिसमें हम यूनिट फाइव में मध्य प्रदेश की पॉलिटी और इकोनॉमी को कंप्लीट करेंगे। मध्य प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? तो मध्य प्रदेश में हर साल कुछ कुछ दिवस को सेलिब्रेट किया जाता है। तो मध्य प्रदेश नियंत्रण या जनसंख्या नियंत्रण दिवस मध्य प्रदेश में कब आयोजित किया जाता है? इसको आयोजित किया जाता है ग्यारह मई को। ग्यारह मई को आयोजित किया जाता है। ग्यारह मई मध्य प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण दिवस मनाया जाता है। क्रमशः सबसे अधिक और सबसे कम शहरी जनसंख्या प्रतिशत वाले जिलों के नाम बताइए। तो सबसे ज़्यादा शहरी जनसंख्या प्रतिशत कहाँ पर है? तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या प्रतिशत है हमारा शहरी भोपाल में। और सबसे कम कहाँ पर है? सबसे कम हमारा डिंडोरी में। सबसे अधिक और सबसे कम शहरी जनसंख्या प्रतिशत सबसे अधिक है भोपाल में, सबसे कम है डिंडोरी में। जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश में की कितनी प्रतिशत जनसंख्या शहरों में रहती है? तो मध्य प्रदेश में 2011 की जनगणना के अनुसार कितनी जनसंख्या शहरों में रहती है? तो ये है हमारा तो सत्ताईस दशमलव तिरसठ प्रतिशत, सत्ताईस दशमलव तिरसठ प्रतिशत जनसंख्या शहरों में निवास करती है। 2001 की तुलना में 2011 की जनगणना में राज्य में बाल लिंग अनुपात जीरो से छः वर्ष तक के लिए क्या अंतर रहा है? तो 2001 की तुलना में 2011 में बाल लिंग अनुपात में कितना अंतर आया था? तो ये आया था चौदह। कितना था? चौदह अंतर था। जनगणना 2011 के अनुसार न्यूनतम जनगणना वाले जिलों का अवरोही क्रम लिखना है। तो न्यूनतम जनसंख्या जो है जनगणना है 2011 की, उसमें न्यूनतम जनगणना या जनसंख्या कहाँ पर थी? तो इसका अवरोही क्रम लिखना है। तो पहले आता है हमारा हरदा, उमरिया और श्योपुर। हरदा, उमरिया, श्योपुर। हरदा, उमरिया, श्योपुर। निम्नलिखित में से किस लिंगानुपात या किस जिले का लिंगानुपात एक हज़ार से कम है? तो ऐसे बहुत सारे ज़िले हैं हमारे मध्य प्रदेश में जहाँ पर एक हज़ार से भी ज़्यादा लिंगानुपात है। तो ज़्यादा कहाँ पर है? बालाघाट में, डिंडोरी में है और अलीराजपुर में, लेकिन झाबुआ में एक हज़ार से कम है। जिले से संबंधित तथ्य बताने हैं और उनकी उपलब्धियाँ बतानी है। पहला आता है श्योपुर। ओ रुको, हम इसको पीछे देखना पड़ेगा। अच्छा, हमें इसको मिलाना है तो पहले हम मिला लेते हैं फिर बताते हैं।
तो हमारे श्योपुर में क्या है? श्योपुर में है सबसे ज़्यादा हाईएस्ट, तो श्योपुर में है सबसे ज़्यादा, श्योपुर में क्या है? श्योपुर में है हमारी न्यूनतम शहरी साक्षरता। तो सबसे कम साक्षर कौन है? श्योपुर में। तो सही बोल रहे हो ना, सही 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 सच में है ये। तो न्यूनतम शहरी साक्षरता कहाँ पे है? श्योपुर में है। फिर आता है सिवनी। सिवनी में क्या है? हम देखेंगे सिवनी। सिवनी में है हमारा उच्चतम शहरी साक्षरता, मतलब जहाँ पे सिवनी मतलब श्योपुर में सबसे कम शहरी साक्षरता है, वहीं पर सबसे ज़्यादा सिवनी में उच्चतम शहरी साक्षरता है। नेक्स्ट आता है अलीराजपुर। तीसरा क्या है? अलीराजपुर है। अलीराजपुर में है हमारा न्यूनतम ग्रामीण साक्षरता। तो अलीराजपुर वैसे ही ग्रामीण है और वहाँ पे भी ग्रामीण न्यूनतम ग्रामीण साक्षरता है। फिर आता है नेक्स्ट इंदौर। इंदौर में है उच्चतम पुरुष साक्षरता। तो इंदौर के जो पुरुष हैं वो है उच्चतम साक्षरता के अंतर्गत आते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार कितने प्रतिशत आवासी आदिवासी शहरों में रहते हैं? तो ऐसे कितने प्रतिशत आदिवासी हैं जो कि शहरों में रहते हैं? तो इनकी संख्या है हमारे यहाँ पर छः दशमलव आठ प्रतिशत। छः दशमलव आठ प्रतिशत आदिवासी शहरों में निवास करते हैं। निम्नलिखित में से गलत या फिर असंगत बताने हैं। पैंसठ दशमलव आठ प्रतिशत जनजातीय जनसंख्या शहरों में निवास करती है, तो भिंड जिले में, तो भिंड जिले में छिहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत जनसंख्या क्या करती है? शहरों में निवास करती है, तो ये सही है। 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जनजाति जनसंख्या प्रतिशत की दृष्टि से मध्य प्रदेश दूसरे स्थान पर, तो ये गलत है, सबसे ज़्यादा है हमारे मध्य प्रदेश में, तो बी गलत हो जाएगा। सबसे कम अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? झाबुआ है, तो ये सही है। तो सबसे कम अनुसूचित जाति वाला जिला है झाबुआ। शहडोल न्यूनतम क्षेत्रफल वाला संभाग है, तो शहडोल क्या है? न्यूनतम क्षेत्रफल वाला संभाग है। क्रमशः उच्चतम और निम्नतम साक्षरता वाले संभाग बनाने हैं, तो सबसे ज़्यादा साक्षर संभाग है हमारा इंदौर नहीं जबलपुर, और सबसे न्यूनतम साक्षरता वाला है इंदौर, क्योंकि इंदौर में बहुत सारे जनजाति वाले राज्य भी आते हैं, इसलिए कम हो जाएगा। सबसे ज़्यादा साक्षर वाला जिला है, संभाग है हमारा जबलपुर, और कब सबसे कम साक्षर वाला संभाग है इंदौर। मध्य प्रदेश में निम्नलिखित मुख्यमंत्रियों में से कौन संविधान सभा के सदस्य भी रहे हैं? तो ऐसे कौन से मुख्यमंत्री थे जो कि संविधान सभा के मुख्यमंत्री या सदस्य भी रहे हैं? तो ये थे हमारे कैलाश नाथ काटजू जी, रविशंकर शुक्ल जी और भगवंत राव अन्ना भाऊ मंडलोई। तो ये भगवंत राव मंडलोई हैं, वो भी विधानसभा या संविधान सभा के सदस्य रहे हैं। ये संविधान सभा के सदस्य रहे हैं। कौन कौन रहे हैं? कैलाशनाथ काटजू, रविशंकर शुक्ल और भगवंत अन्ना भाऊ मंडलोई। ये सभी ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो कि संविधान सभा के भी सदस्य थे। मध्य प्रदेश की पहली विधानसभा की पहली महिला या सदस्य बनने का गौरव किसे प्राप्त है? तो मध्य प्रदेश की पहली विधानसभा की पहली महिला सदस्य बनने का गौरव प्राप्त है हमारी यशोदा देवी को। कौन है ये? यशोदा देवी, जो कि विधानसभा की पहली महिला सदस्य बनी थी यशोदा देवी। निम्नलिखित में कौन सी आरक्षित लोकसभा सीट नहीं है? तो ऐसी कौन सी लोकसभा सीट है जो कि आरक्षित नहीं है? तो हमारी धार है, देवास है, टीकमगढ़ है, लेकिन खंडवा नहीं है, तो ये लोकसभा सीट आरक्षित नहीं है। देवास, धार और टीकमगढ़ आरक्षित लोकसभा की सीटें हैं। निम्नलिखित में से किस वर्ष से राज्य में मुख्य सचिव का दर्जा किसके समकक्ष कर दिया गया था? केंद्रीय सचिव के, है ना? तो किस समय से कर दिया गया है? तो उन्नीस सौ तिहत्तर से। उन्नीस सौ तिहत्तर से मध्य प्रदेश के जो मुख्य सचिव हैं उनका दर्जा केंद्रीय सचिव के बराबर हो गया है उन्नीस सौ तिहत्तर से। ग्रामीण सचिवालय प्रणाली किस वर्ष शुरू की गई थी? जो ग्रामीण सचिवालय प्रणाली है इसको स्टार्ट किया गया था हमारे 8 अगस्त 2004 से। 8 अगस्त 2004 से ग्रामीण सचिवालय है प्रणाली है, इसको शुरू किया था। ग्रामीण में ठाठ से आगे आए थे चार लोग, तो 8 अगस्त 2004 को ग्रामीण सचिवालय प्रणाली स्टार्ट कर दी गई। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहले आते हैं हमारे राजेंद्र धरकट समिति, शहरी निकायों से संबंधित है, तो ये सही है। जो हमारी राजेंद्र धरकट समिति थी यह शहरी निकाय से संबंधित, मतलब सबको धर, मतलब सबको अच्छे से राज करने के लिए दिया था इन्होंने, तो शहरी निकाय से संबंधित है राजेंद्र धरकट समिति। फिर आती है मध्य प्रदेश में सभी नगर निगमों के महापौर को राजमंत्री का दर्जा प्राप्त होता है, तो ये गलत है, ऐसा नहीं है, दूसरा गलत हो जाएगा। फिर आता है हमारा तीसरे में क्या कहा गया है, उन्नीस सौ निन्यानवे में डिप्टी मेयर का पद खत्म कर दिया, तो ये सही है। उन्नीस सौ निन्यानवे में जो डिप्टी मेयर थे उनका पद खत्म कर दिया गया था, तो ये भी सही है। तो पहला और तीसरा सही है। किन्नर कमला बुआ वर्ष 2009 में किस नगर निगम की मेयर चुनी गई थी? जो कमला बुआ थी वह हमारे मध्य प्रदेश के सागर जिले की नगर निगम से महापौर चुनी गई थी, सागर से।
निम्नलिखित राज्यपाल में से कौन मध्य प्रदेश के कार्यवाहक राज्यपाल नहीं रहे हैं? तो ऐसे कौन से राज्यपाल हैं जो कि मध्य प्रदेश के कार्यवाहक राज्यपाल नहीं रहे हैं? तो पहले आते हैं हमारे न्यायमूर्ति पी दीक्षित, ये कार्यवाहक न्याय राज्यपाल रहे हैं। फिर आते हैं न्यायमूर्ति एन ओझा, ये भी रहे हैं। के सेठ एम, ये भी रहे हैं, लेकिन एम नहीं, के एम चंडी जी ये कार्यवाहक राज्यपाल नहीं रहे हैं। के एम चंडी कभी नहीं रहे राज्यपाल, लेकिन दीक्षित रहे हैं, ओझा रहे हैं और के सेठ भी रहे हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहले आता है हमारा, वे दो बार मुख मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं। कौन? अच्छा, हमें बताना है कि किसके बारे में ये बात कही जा रही है। तो वे दो बार मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं, होंगे। फिर आते हैं मध्य प्रदेश में अब तक कुल तीन राष्ट्रपति शासन में से दो बार उनका शासन रहा है। ओके। वह अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार में ग्रामीण विकास, खनन एवं रासायनिक उर्वरक मंत्री थे। हमें समझ में आ गया कौन है, ये हैं हमारे, बताइए कौन है, ये हैं हमारे सुंदरलाल पटवा जी। इनके समय पर दो बार राष्ट्रपति शासन लगा है। यह अटल बिहारी वाजपेयी जी में ग्रामीण विकास एवं खनन एवं रासायनिक उर्वरक मंत्री थे और ये दो बार मध्य प्रदेश के सीएम भी रहे हैं। अब आता है नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश विधानसभा में विपक्ष में पहले नेता रहे थे? तो हमारे मध्य प्रदेश की विधानसभा में पहले विपक्ष के नेता बनने का सौभाग्य है, यह मिला था श्री विश्वनाथ यादवराव तामस्कर जी को। विश्वनाथ राज यादवराव तामस्कर जी को यह सौभाग्य मिला था। विश्व स्तरीय हथियार निर्माण इकाई पुंज लॉयड डिफेंस सिस्टम किस जिले में स्थापित की गई है? तो इसको स्थापित किया गया है हमारे मध्य प्रदेश के भिंड में। कहाँ पे स्थापित किया गया है? भिंड में। जो विश्व स्तरीय हथियार निर्माण इकाई है पुंज लॉयड डिफेंस सिस्टम, इसको बनाया गया है भिंड में। औद्योगिक विकास केंद्र और शहर की जोड़ी का मिलान कीजिए। तो कौन सा औद्योगिक विकास केंद्र है और कौन सी इसकी जोड़ी है, हमें बतानी है सही जोड़ी। तो पहले आती है हमारी अमानपुर। अमानपुर हमने मान लिया तुम्हें अपना मोह दमोह, तो अमानपुर है दमोह में। फिर आती है वडेरा, बडेरा तो ये है दतिया में। बडेरा कहाँ पे है? दतिया में है। बंडोल, बंडोल है सिवनी में। बंडोल कहाँ पे है? सिवनी में। फिर आती है बगासपुर, तो बकवासपुर नरसिंहपुर, बकवासपुर बगासपुर नरसिंहपुर, तो ये है इसकी सही। फिर आते हैं मध्य प्रदेश में हस्त हथकरघा एवं हस्तशिल्प विकास निगम का मुख्यालय कहाँ पे है? तो मध्य प्रदेश में हथकरघा एवं हस्तशिल्प विकास निगम का मुख्यालय बनाया गया है हमारे भोपाल में। कहाँ पे? भोपाल में। निम्नलिखित कथनों में प्रासंगिक एवं सही कथन को चुनना है, तो सही बताना है कि कौन सा सही है। पहले आता है हमारा जीवाजी राव शुगर मिल शिवपुरी में है, तो नहीं है, पहला गलत हो जाएगा। राज्य की पहली सूती मिल बुरहानपुर में स्थापित की गई थी, तो ये सही है कि पहली सूती मिल बुरहानपुर में लगी थी, लेकिन सफल सूती मिल इंदौर में लगी थी, तो हमारा दूसरा सही है। फिर आता है एल्कलॉइड फैक्ट्री मंदसौर में है, जो एल्कलॉइड फैक्ट्री है ये मंदसौर में नहीं है, तो सिर्फ दूसरा सही है। मध्य प्रदेश की पहली औद्योगिक नीति किस वर्ष घोषित की गई थी? तो मध्य प्रदेश की जो औद्योगिक नीति है इसको प्रारंभ किया गया था 1972 को। पहली औद्योगिक नीति आई थी 1972 में। विजयपुर स्थित जो उर्वरक कारखाने की स्थापना किन देशों के सहयोग से गुना में स्थापित की गई थी? तो जो हमारी विजयपुर स्थित जो उर्वरक कारखाना है इसको किन देशों के सहयोग से बनाया गया था? तो इनको बनाया गया था अमेरिका और इटली, अमेरिका और इटली के सहयोग से गुना में स्थापित किया गया था विजयपुर औद्योगिक कारखाना। पहली तेल रिफाइनरी मध्य प्रदेश के सागर में आगासौर में स्थापित की गई है, तो पहली तेल रिफाइनरी हमारे मध्य प्रदेश के आगासौर में स्थापित की गई है। दूसरा कथन क्या कह रहा है? इसकी आधारशिला उन्नीस सौ पचासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की उस पर रखी गई थी, तो ये गलत है, दूसरा गलत हो जाएगा। फिर आता है तीसरा, इसकी स्थापना हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन और ओमान रिफाइनरी द्वारा रखी गई है, तो ये भी गलत है। तो इसमें हमें क्या बताना था इसमें? अच्छा, कौन सा करेक्ट नहीं है, आर नॉट करेक्ट. तो हमारा पहला सही था, दूसरा गलत है, तीसरा गलत है, अर्थात तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वर्ष मध्य प्रदेश हस्तशिल्प एवं हथकरघा विकास निगम का नाम बदलकर, ये क्या लिखा है, संत रविदास मध्य प्रदेश हस्तशिल्प एवं हथकरघा विकास निगम किया गया था? तो मध्य प्रदेश में कब जो मध्य प्रदेश हस्तशिल्प एवं हथकरघा विकास निगम है इसका नाम बदलकर रवि संत रविदास मध्य प्रदेश हस्तशिल्प एवं हथकरघा विकास निगम कर दिया गया था? तो इसको किया गया था 2013 में, 2013 में इसका नाम बदल दिया था। बोरेगांव फूड पार्क किस जिले में स्थित है? जो बोरेगांव है यह फूड पार्क स्थापित किया गया है हमारे छिंदवाड़ा में।
जिलेटिन बनाने की फैक्ट्री किस ज़िले में स्थापित है? तो जो जिलेटिन बनाने की फैक्ट्री है उसको स्थापित किया गया है हमारे जबलपुर में। जबलपुर में बनाई गई है जिलेटिन बनाने की फैक्ट्री। विवेक एक्सप्रेस मध्य प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन से होकर गुजरती है? जो विवेक एक्सप्रेस है वह सबसे लंबी दूरी तय करने वाली ट्रेन है। यह हमारे मध्य प्रदेश के ना कटनी से जाती है, ना भोपाल जाती है, ना इटारसी जाती है, में से किसी में से नहीं जाती। अवंतिका एक्सप्रेस कहाँ से संचालित होती है? जो अवंतिका एक्सप्रेस है इसको संचालित किया जाता है हमारे इंदौर टू मुंबई। अवंतिका एक्सप्रेस कहाँ जाती है? इंदौर से मुंबई जाती है। खेल हलचल पत्रिका किस जिले से प्रकाशित होती है? जो खेल हलचल है इसको प्रकाशित किया जाता है इंदौर से। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहली आती है चंबल एक्सप्रेस वे मध्य प्रदेश के चार शहरों से गुजरेगा। जो हमारा चंबल एक्सप्रेस वे है वह कहाँ कहाँ से गुजरेगा? तो ये बोल रहे हैं कि मध्य प्रदेश के चार जगह से गुजरेगा, तो ये गलत है, ऐसी कोई बात नहीं होती कि चार ही से बस गुजरेगा। यह कोटा को इटावा से जोड़ेगा, तो हाँ ये बात तो हुई थी कि यह क्या करेगा, कोटा से इटावा को जोड़ेगा, कोटा को इटावा से जोड़ेगा, तो दूसरा सही है। यह नर नहीं, नर्मदा एक्सप्रेस वे इंदौर से होकर गुजरेगा तो नहीं गुजरेगा, तो नर्मदा एक्सप्रेस वे भी नहीं गुजरेगा। पर सिर्फ कौन सा सही है? तो सिर्फ दूसरा सही था। मध्य प्रदेश में अमृत योजना की शुरुआत किस शहर से की गई थी? जो मध्य प्रदेश में अमृत योजना है इसकी शुरुआत हुई थी इंदौर से। अमृत योजना इंदौर से इसको स्टार्ट किया गया था। राज्य वित्त का आयोग किस अनुच्छेद में दिया गया है? जो राज्य वित्त आयोग है इसका गठन किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है? तो अनुच्छेद है 243 आई, 243 आई। मध्य प्रदेश विधानसभा में तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब पारित हुआ था? तो मध्य प्रदेश की विधानसभा है यहाँ से तिहत्तरवां संविधान संशोधन 29 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को पारित हुआ था। 29 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को पारित हुआ था। मध्य प्रदेश में से कौन सा मध्य प्रदेश का राज्यपाल नहीं रहा? मतलब जो निम्नलिखित में से दिए गए हैं इनमें से कौन मध्य प्रदेश के राज्यपाल नहीं रहे हैं? तो पहले आते हैं बलराम जाखड़ जी, राज्यपाल थे मध्य प्रदेश के। डॉक्टर भाई महावीर ये भी थे, और डॉक्टर हिदायतुल्ला ये भी हमारे मध्य प्रदेश के राज्यपाल रहे हैं। लेकिन कौन नहीं था? तो हमारे जो रामेश्वर ठाकुर हैं ये राज्यपाल नहीं रहे हैं मध्य प्रदेश के। कथनों पर विचार करना है और हमें सही बताना है। पहले आते हैं मध्य प्रदेश में एक सदनीय विधानमंडल है, तो हमारे मध्य प्रदेश में एक सदनीय विधानसभा है, तो ये सही है, विधानमंडल है, सही है। मध्य प्रदेश में चार लोकसभा सीटें अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित की गई हैं, तो ये भी सही है। हमारे मध्य प्रदेश में चार लोकसभा सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित की गई हैं। राज्य विधानमंडल के अध्यक्ष का चुनाव राज्यपाल द्वारा होता है, तो ये गलत है। तो राज्य विधानमंडल के जो अध्यक्ष का चुनाव होता है राज्यपाल द्वारा नहीं होता। मध्य प्रदेश में महिला आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है बताना है। तो इसके बारे में, महिला आयोग के बारे में हमें सही बताना है। पहले आता है मध्य प्रदेश महिला आयोग एक संवैधानिक संस्थान है, तो महिला आयोग संवैधानिक संस्थान कब से हो गया? तो पहला गलत हो जाएगा। यह महिला कल्याण से संबंधित सरकारी नीतियों को लागू करने के लिए ज़िम्मेदारी लेता है, तो ये सही है कि जो हमारी महिला आयोग है वही क्या करता है, जितने भी सरकारी नीतियां हैं उनको लागू कराने का काम या ज़िम्मेदारी कौन लेता है? महिला आयोग लेता है। दूसरा सही है। आयोग के पास महिला अधिकारों के उल्लंघन से संबंधित मामले के परीक्षण करने और निर्णय लेने के अधिकार होते हैं, तो ये गलत है। निर्णय नहीं ले सकते, मतलब कैसे ले लेंगे कोई परीक्षण करने के लिए, उनको परमिशन लेनी पड़ती है। तो सिर्फ कौन सा गलत सही है? बी सही है और गलत है सब। पीतमपुर किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? जो पीतमपुर है वह ऑटोमोबाइल से संबंधित है। मध्य प्रदेश में प्रतिवर्ष कितनी ग्रामीण सभाओं की बैठक की जाती है? तो मध्य प्रदेश में प्रत्येक वर्ष छः ग्राम सभाओं की बैठक आयोजित की जाती है। कितनी होती है? छः आयोजित की जाती हैं। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना किस वर्ष से लागू की गई है? तो मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना को स्टार्ट किया गया था 2010 और 11 से। 2010 11 से मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना स्टार्ट की गई है। मध्य प्रदेश विधानसभा के पहले अध्यक्ष कौन रहे थे? तो मध्य प्रदेश की विधानसभा के पहले अध्यक्ष थे पंडित कुंजीलाल दुबे। कुंडीलाल कुंजीलाल दुबे, कुंडी खोली थी कुंजीलाल दुबे ने। किस योजना या परियोजना ने मध्य प्रदेश में विद्युत उत्पादन से सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी प्राप्त होती है? तो मध्य प्रदेश में विद्युत उत्पादन से सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी प्राप्त होती है, तो किससे होती है? तो ये होती है इंदिरा गांधी सागर परियोजना से। इंदिरा गांधी सागर परियोजना से। मध्य प्रदेश ने कितनी बार कृषि कर्मण्य पुरस्कार जीता है? तो मध्य प्रदेश ने अभी तक सात बार कृषि कर्मण्य पुरस्कार जीता है। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्रियों में निम्नलिखित में से उनका कालानुक्रम बताना है, तो मतलब किस क्रम में ये जमे हुए हैं, किसका कालानुक्रम हमें बताना है। पहले आते हैं हमारे दिग्विजय सिंह, उसके बाद आएँगे उमा भारती, उनके बाद आएँगे हैं बाबूलाल गौर, फिर आएँगे शिवराज सिंह चौहान। पहले आते हैं दिग्विजय सिंह, फिर उनके बाद आती हैं उमा भारती, फिर आते हैं बाबूलाल गौर, फिर आते हैं शिवराज सिंह चौहान। सी सही हो जाएगा।
शंकर दयाल शर्मा के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह भारत के नौवें राष्ट्रपति हैं, तो शंकर दयाल शर्मा भारत के नौवें राष्ट्रपति थे, सही है। इनकी पुस्तक का नाम है Congress approach to international affair. Congress approach to international affair से दोनों ही कथन सत्य हैं। मध्य प्रदेश के वर्तमान लोकायुक्त कौन हैं? तो ये थे अपने न्यायमूर्ति एन के गुप्ता। उस समय जब क्वेश्चन पूछा गया था निम्नलिखित में से किस राज्य में विधान परिषद नहीं है? तो मध्य प्रदेश में विधान परिषद नहीं, और कहाँ कहाँ नहीं है? तो मध्य प्रदेश में नहीं है, ऑप्शन ए है। महाराष्ट्र में है, आंध्र प्रदेश में है, उत्तर प्रदेश में है, तेलंगाना वगैरह में भी है।
कर्नाटक में भी है, मध्य प्रदेश में नहीं है। मध्य प्रदेश की राष्ट्रपति शासन लागू कितनी बार हुआ है? तो मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन तीन बार लगा है। मध्य प्रदेश बजट 2023-24 में सकल घरेलू राज्य घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में अनुमानित राजकीय कोषीय घाटा कितना है? मध्य प्रदेश बजट 2023-24 में सकल राज्य घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में अनुमानित राजकोषीय घाटा कितना है? तो राजकीय कोषीय घाटा है चार दशमलव ज़ीरो दो प्रतिशत, चार दशमलव ज़ीरो टू प्रतिशत। मध्य प्रदेश में वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस का बजट पहली बार किस प्रारूप में प्रस्तुत किया गया था? तो बजट मध्य प्रदेश का तेईस चौबीस का पहली बार प्रस्तुत किया गया था ई इलेक्ट्रॉनिक बजट या फिर e budget, electronic budget, electronic budget इसे कहा जाता है, कहा गया था। स्वर्ण निर्यात संवर्धन पार्क कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो स्वर्ण निर्यात संवर्धन पार्क बनाया गया है मध्य प्रदेश के इंदौर में, मध्य प्रदेश के इंदौर में। मध्य प्रदेश में प्रथम ग्राम न्यायालय का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था? मध्य प्रदेश में पहला ग्राम न्यायालय बनाया गया था हमारे झातला में। मध्य प्रदेश राज्य विधानसभा को भंग करने की शक्ति किसके पास होती है? यदि राज्य सभा मतलब विधानसभा को भंग करना है राज्य की, तो यह शक्ति किसके पास होगी? तो ये शक्ति होगी हमारे मध्य प्रदेश के राज्यपाल के पास। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों को नियुक्ति प्राधिकृत कौन करता है? तो मध्य प्रदेश में जितने भी न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति को कौन प्राधिकृत करता है? तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा प्राधिकृत किए जाते हैं। मध्य प्रदेश में राज्य सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार कौन होता है? तो मध्य प्रदेश में जो राज्य सरकार है उनका मुख्य कानूनी सलाहकार होता है मध्य प्रदेश का महाधिवक्ता। मध्य प्रदेश का महाधिवक्ता राज्य सरकार का कानूनी सलाहकार होगा। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद मध्य प्रदेश में विधानसभा के गठन और संरचना से संबंधित है? तो मध्य प्रदेश की जो विधानसभा है उसके गठन के बारे में, संरचना के बारे में कौन सा अनुच्छेद बोलता है? तो अनुच्छेद 170, अनुच्छेद 170 बताता है कि मध्य प्रदेश में विधानसभा होगी, उसका गठन कैसा होगी, उसकी संरचना कैसी होगी। उन्नीस अनुच्छेद 170। मध्य प्रदेश में सौर ऊर्जा की कितनी संभावना है? तो मध्य प्रदेश में कितनी संभावना है सौर ऊर्जा की है? तो इकसठ हज़ार छः सौ साठ मेगावाट, इकसठ हज़ार छः सौ साठ मेगावाट तक की संभावना है। MP इंक्यूबेशन एवं स्टार्टअप नीति किस वर्ष से लागू की गई है? तो मध्य प्रदेश में जो स्टार्टअप नीति और MP इंक्यूबेशन नीति है इसको लागू किया गया है 2016 से। 16 साल तक के बच्चे स्टार्टअप करने लगे हैं आजकल, तो इन MP इंक्यूबेशन और स्टार्टअप नीति को 2016 में स्टार्ट किया गया था।
मध्य प्रदेश में कौन सा क्षेत्र मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण योगदान देता है? तो मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण योगदान देता है हमारे मध्य प्रदेश में कृषि एवं संबद्ध गतिविधियाँ, जो कृषि से संबंधित गतिविधियाँ हैं मध्य प्रदेश की आर्थिक अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण योगदान देती हैं कृषि एवं संवर्धन गतिविधियाँ। मध्य प्रदेश में कौन मध्य प्रदेश का राज्यपाल नहीं रहा है? तो मध्य प्रदेश में अभी तक कौन राज्यपाल नहीं रहा है? तो हमारे बलराम जाखड़ थे, रामेश्वर ठाकुर थे और डॉक्टर भाई महावीर थे, लेकिन जस्टिस अंशुमन सिंह नहीं थे। निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग का आयुक्त नहीं रहा है? तो हर साल कोई ना कोई इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, कौन थे कौन नहीं थे। तो मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग के आयुक्त अभी तक कौन नहीं रहे हैं? तो ये हैं हमारे गोपाल शरण शुक्ला रहे हैं, आर परशुराम रहे हैं, डॉक्टर अजीत रायजादा रहे हैं, लेकिन अवनी वैश्य नहीं रहे हैं। तो गोपाल शरण शुक्ल हैं थे, मतलब आर परशुराम थे और अजीत रायजादा थे, लेकिन अवनी वैश्य नहीं रहे। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार स्थिर मूल्यों पर राज्य की प्रति व्यक्ति आय कितनी होती है? यदि स्थिर मूल्य है तो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा 2000 जो आर्थिक सर्वेक्षण हुआ था उसमें राज्य की प्रति व्यक्ति की आय कितनी है? तो इनकी आय है पैंसठ हज़ार तेईस, पैंसठ हज़ार तेईस, पैंसठ हज़ार तेईस, ये पैंसठ जीरो तेईस प्रति व्यक्ति आय है, पैंसठ जीरो तेईस। मध्य प्रदेश वित्त निगम का उनतीसवां मुख्यालय कहाँ है? तो मध्य प्रदेश वित्त निगम का उनतीसवां मुख्यालय है हमारे इंदौर में। मध्य प्रदेश के कौन से दो शहर निर्यात उत्कृष्टता के शहर हैं? तो मध्य प्रदेश के दो शहर जो कि उत्कृष्टता या निर्यात उत्कृष्टता के शहर हैं, निर्यात में उत्कृष्ट हैं। तो निर्यात कहाँ से होता है हमारे मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा? तो बताइए, यदि मध्य प्रदेश में निर्यात करना है तो हमें जाना पड़ेगा इंदौर, देवास, ये निर्यात उत्कृष्टता के केंद्र हैं। औद्योगिक विकास केंद्र बानमोर मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो जो बानमोर है उसको स्थापित किया गया हमारे मध्य प्रदेश के मुरैना में। मध्य प्रदेश राजकीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो मध्य प्रदेश का जो राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम है उसको पारित किया गया था 2005 में। उत्तरदायित्व पांच लोग संभाल लें तो ये बहुत बड़ी बात है। बजट प्रबंधन अधिनियम को 2005 में ही लागू किया गया था। मध्य प्रदेश की राज्य विधानसभा में पहली महिला विपक्ष नेता कौन थी? तो मध्य प्रदेश की जो पहली महिला विपक्ष नेता बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है वो है हमारी जमुना देवी। कौन है? जमुना देवी।
गलत मिलान चुनिए। गलत मिलान को चुनना है तो पहले आते हैं डिंडोरी की गौड़ चित्रकला है, ग्वालियर में कालीन बनते हैं, उज्जैन में बटिक प्रिंट होती है, देवास में चमड़े की जर्सियाँ बनती हैं, ना कि खिलौने। तो ये डी गलत है। पहला क्या है? डिंडोरी में गौड़ चित्रकला होती है, ग्वालियर में कालीन बनती हैं, उज्जैन में बाटिक प्रिंट होती है। मध्य प्रदेश में पहली खनिज नीति कब लाई गई थी? तो मध्य प्रदेश में जो पहली खनिज नीति है उसको लाया गया था उन्नीस सौ पंचानवे में, उन्नीस सौ पंचानवे। मध्य प्रदेश जिला योजना समिति अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? मध्य प्रदेश जिला योजना समिति को पारित किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में। मध्य प्रदेश जिला योजना समिति उन्नीस सौ तिरानवे में इसको पारित किया गया था। निम्नलिखित में से किस महिला ने 2017 में मध्य प्रदेश से एक राज्यसभा सीट के लिए उपचुनाव जीता था? तो ये कौन थी? ये थी हमारी संपतिया उइके। संपतिया उइके जी ने मध्य प्रदेश में 2017 में जो चुनाव हुए थे उसमें राज्यसभा के सीट के लिए उपचुनाव जीता था संपतिया उइके ने। मध्य प्रदेश की जनसांख्यिकी के बारे में कौन सा कथन गलत है? तो हमें गलत बताना है। पहले आते हैं क्या, मध्य प्रदेश में अनुसूचित जातियों की संख्या का पंद्रह दशमलव चौवन प्रतिशत है, तो ये सही है। तो हमारी जो पंद्रह दशमलव चौदह चौवन प्रतिशत क्या है? अनुसूचित जातियां हैं। अनुसूचित जनजातियां जनसंख्या का इक्कीस दशमलव जीरो चार प्रतिशत है। जो जनजातियां हैं मतलब एस टी हैं वो कितने हैं? हमारी जनसंख्या के इक्कीस दशमलव जीरो चार प्रतिशत हैं। मध्य प्रदेश देश की आबादी का कुल नौ दशमलव तीन प्रतिशत हिस्सा है, तो नहीं। मध्य प्रदेश की जनसंख्या घनत्व कितना है? दो सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर है। तो हमारे मध्य प्रदेश की जनसंख्या घनत्व का कितना है? दो सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर है, पर वर्ग किलोमीटर में आता है, तो ये सही है। मध्य प्रदेश में डायल हंड्रेड आपातकालीन सेवा को कब प्रारंभ किया गया था? तो मध्य प्रदेश में जो डायल हंड्रेड है उसकी आपातकालीन सेवा को दो हज़ार पंद्रह में स्टार्ट किया गया था। मध्य प्रदेश नगर निगम में मुख्य प्रशासनिक अधिकारी के रूप में कौन कार्य करता है? तो मध्य प्रदेश का जो नगर निगम होता है उसमें मुख्य प्रशासनिक अधिकारी के रूप में कार्य करते हैं हमारे नगर आयुक्त। कौन? नगर आयुक्त। नगर निगम में मुख्य प्रशासनिक अधिकारी होते हैं नगर के आयुक्त।
मध्य प्रदेश में नगर निगम के महापौर का कार्यकाल कितना होता है? जो नगर निगम होती है मध्य प्रदेश में, उनकी महापौर का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष। मध्य प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में लिंगानुपात सबसे अधिक है? तो ऐसा कौन सा जिला है जहाँ पर लिंगानुपात सबसे ज़्यादा है? तो वो है हमारा बालाघाट। बालाघाट का लिंगानुपात सबसे ज़्यादा है। मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किस जिले का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? तो ऐसे कौन सा जगह है जहाँ पर जनसंख्या घनत्व ज़्यादा है? तो हमारा भोपाल में सबसे ज़्यादा है। किस राज्यपाल ने हरियाणा के मुख्यमंत्री और मध्य प्रदेश के राज्यपाल दोनों के रूप में काम किया है? तो ऐसे कौन से राज्यपाल हैं मध्य प्रदेश के जो कि हरियाणा के मुख्यमंत्री भी थे? तो ये हैं हमारे भगवत दयाल शर्मा, जो कि हरियाणा के सीएम भी रहे हैं, भगवत दयाल शर्मा। जिला एवं सत्र न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश या न्यायिक मजिस्ट्रेट की प्राथमिक जिम्मेदारी क्या होती है? तो जिला और जो सत्र न्यायालय होते हैं उनके मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट होते हैं, उनका मुख्य कार्य क्या होता है? तो उनका मुख्य कार्य होता है वह प्रशासनिक कार्यों की देखभाल करते हैं। तो जो हमारे शस्त्र और जो जिला न्यायालय होते हैं उनके मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट का काम होता है प्रशासनिक कार्यों की देखरेख करना। निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो हमें इनमें से सही कथन को चुनना है। तो पहले आते हैं मध्य प्रदेश के पहले मुख्य सचिव एच एम कामत थे, तो ये सही है। जो हमारे मध्य प्रदेश के पहले मुख्य सचिव थे उनका नाम था एच एम कामत। मध्य प्रदेश के प्रत्येक दस संभाग में से एक मुख्य अधिकारी होता है जिसे संभाग आयुक्त कहा जाता है। तो मध्य प्रदेश में जो प्रत्येक संभाग हैं, दस संभाग हैं, उनमें से जो मुख्य अधिकारी होते हैं उनके संभाग आयुक्त कहलाते हैं। तो उन्हें क्या कहा जाता है? संभाग आयुक्त कहा जाता है। तो दोनों सही हैं। वर्तमान में मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ जबलपुर में है, ना कि भोपाल में। तो गलत मेल का चयन करना है। केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकेडमी कहाँ पर है? भोपाल में है। तो मध्य प्रदेश की जो केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकेडमी है वह भोपाल में स्थापित की गई, तो ये सही है। जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकेडमी सागर में है। जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकेडमी सागर में है। Armed police training centre Indore में, जो आर्म्ड पुलिस ट्रेनिंग सेंटर है वो कहाँ पे है? इंदौर में है। Police motor workshop centre Gwalior में है, तो ये गलत है, ग्वालियर में नहीं है। देखो केंद्रीय पुलिस प्रशिक्षण अकेडमी भोपाल में है, जवाहरलाल नेहरू पुलिस अकेडमी सागर में है, armed police training centre Indore में है। कृषि गोदाम अधिनियम को गवर्नर जनरल की सहमति कब मिली थी? तो जो हमारा कृषि गोदाम अधिनियम है उसको गवर्नर जनरल की अनुमति कब मिली थी? उन्नीस सौ सैंतालीस में। हमारा भारत आज़ाद हुआ था भारत, तभी गवर्नर जनरल ने अनुमति दे दी कि चलो भैया गोदाम में सामान रख लो। उन्नीस सौ सैंतालीस में कृषि गोदाम अधिनियम पारित किया गया था गवर्नर जनरल के द्वारा। मध्य प्रदेश में कौन सा मध्य प्रदेश का मेगा फ़ूड पार्क है? तो मध्य प्रदेश में मेगा फ़ूड पार्क है हमारा इंडस, और अवंती का भी है जो कि ऑप्शन में नहीं है। मध्य प्रदेश की योजना में कौन सी योजना शिक्षा से संबंधित है? तो मध्य प्रदेश की ऐसी योजना जो कि शिक्षा से संबंधित है वो है हमारे गाँव की बेटी योजना, ये है शिक्षा से संबंधित है। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा स्थापित मृगनयनी एम्पोरियर के संदर्भ में सही कथन पर चयन करना है। जो मध्य प्रदेश में हस्तशिल्प हथकरघा से संबंधित है एम्पोरियम, जिसका नाम है मृगनयनी एम्पोरियम, उसके बारे में कथन। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी। तो जो मृगनयनी एम्पोरियम, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी, ये सही है। मृगनयनी एम्पोरियम लघु उद्योगों के विकास से संबंधित है, जो हथकरघा लघु उद्योग है उससे संबंधित है मृगनयनी एम्पोरियम, दोनों सही है। इसका विस्तार मध्य केवल मध्य प्रदेश तक सीमित नहीं, पूरे भारत में है। इलाहाबाद वगैरह में, रायपुर में भी इसके अलग अलग सेंटर खोले गए हैं। मध्य प्रदेश की योजनाओं और उनके आरंभिक वर्ष का सही मिलान करना है और उनमें से बताना है कौन सा सही नहीं है। पहले आती है लोक वानिकी योजना, यह उन्नीस सौ पंचानवे में स्टार्ट की गई थी। जितने वन बनाए जाएँगे तो उन्नीस सौ पंचानवे में लोक वानिकी योजना स्टार्ट की गई थी, तो ये सही है। दीनदयाल वनांचल योजना दो हज़ार अठारह में आई थी, नहीं, दीनदयाल वनांचल योजना दो हज़ार अठारह में नहीं आई थी। चरण पादुका योजना दो हज़ार अठारह में आई है, तो ये सही है। सामाजिक वानिकी योजना उन्नीस सौ पैंसठ सड़सठ में आई थी, है ना, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में इसको स्टार्ट किया गया था। सामाजिक वानिकी योजना, सबको लेके चलना है तो छः सात लोग चाहिए पड़ेंगे, सात छः में आई थी सामाजिक वानिकी योजना। चरण पादुका योजना अठारह में आई थी। लोक वानिकी योजना उन्नीस सौ पचानवे में आई थी। और दीनदयाल वनांचल योजना को दो हज़ार सोलह में स्टार्ट किया गया था, दो हज़ार सोलह में आई थी दीनदयाल वनांचल योजना। स्वतंत्र पंचायत राज निर्देशालय की स्थापना क्यों की गई है? जो स्वतंत्र पंचायती राज न्यायालय है, इनकी स्थापना क्यों की गई है? यह पंचायती राज संस्थान प्रणाली को सशक्त बनाने हेतु, पंचायती राज संस्थान प्रणाली को सशक्त बनाने के लिए स्वतंत्र पंचायती राज निर्देशालय की स्थापना की गई है। सही मेल को चुनिए। पहला आता है बीड़ी उद्योग जबलपुर में है, तो ये सही है। घड़ी उद्योग इंदौर में नहीं है। छाता उद्योग गुना में है, तो ये भी गलत, मतलब महू में है, इंदौर में ये भी नहीं, और ये तो गलत है। तो बीड़ी उद्योग जबलपुर में है।
मध्य प्रदेश में जो जज हैं, उनकी हाई कोर्ट में कितनी सीटें हैं? तो उनकी सीटें हैं तिरपन। एक्सेप्टेड नंबर कितना है? तिरपन है। मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान राज्य के सकल मूल्य वर्धित या जीबीए का कितना प्रतिशत है? तो जो प्राथमिक क्षेत्र है, उसका कितना प्रतिशत है मध्य प्रदेश के जीबीए में? छत्तीस दशमलव बत्तीस प्रतिशत, छत्तीस दशमलव बत्तीस प्रतिशत। मध्य प्रदेश बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना के लिए कितना आवंटन किया गया है? जो मध्य प्रदेश में तेईस चौबीस का बजट आया था, इसमें मुख्यमंत्री के द्वारा लाडली बहन योजना को शुरू किया गया था। तो इसमें कितने बजट का प्रावधान किया गया था? तो इसमें लाडली बजट बहन योजना में बजट आया था पचपन बीस करोड़, पचपन बीस करोड़, पाँच पाँच मिला के दिए हुए पचपन बीस करोड़ रुपए का बजट आया था। MP आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार वर्ष 2023-24 में राज्य में कितने टन गेहूँ उत्पादन का अनुमान है? तो जो आर्थिक सर्वेक्षण मध्य प्रदेश का हुआ है, इसमें बाईस तेईस में कितना टन गेहूँ का उत्पादन का अनुमान लगाया है? तो ये है हमारा तीन सौ बावन दशमलव सात लाख टन, तीन सौ बावन दशमलव सात लाख टन गेहूँ का अनुमान लगाया गया है। मध्य प्रदेश राज्य बार काउंसिल के अध्यक्ष दो नवंबर 2023 में कौन है? तो मध्य प्रदेश राज्य बार काउंसिल है, इसके अध्यक्ष हैं प्रेम सिंह भदौरिया जी। प्रेम सिंह भदौरिया जी मध्य प्रदेश राज्य बार काउंसिल के अध्यक्ष हैं प्रेम सिंह भदौरिया जी। हाल ही मध्य प्रदेश के किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय खाद्य प्रसंस्करण ओडीओपी एक्सपो 2023 आयोजित किया गया है? तो मध्य प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय खाद्य प्रसंस्करण से संबंधित ओडीओपी एक्सपो 2023 का आयोजन मध्य प्रदेश के भोपाल में किया गया। भोपाल। किस तीसरे लिंग के सामाजिक कार्यकर्ता को MP राज्य चुनाव आइकन के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ट्रांसजेंडर है, तीसरा जो जेंडर है उनके सामाजिक कार्यकर्ता को मध्य प्रदेश राज्य चुनाव आइकन के रूप में नियुक्त किया गया है। इनका नाम है संजना सिंह। संजना सिंह।
मध्य प्रदेश में गर्भवती महिलाओं के लिए जीवन जननी योजना प्रारंभ करने की घोषणा की गई है। इस योजना में महिलाओं को पोषण आहार के लिए कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तो मध्य प्रदेश में घोषणा की गई है जीवन जननी योजना स्टार्ट करने के लिए। इसमें महिलाओं के पोषण आहार के लिए कितनी रुपए की राशि दी जाएगी? तो चार हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी, चार हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी। मध्य प्रदेश में लाडली बहना योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो लाडली बहना योजना में पचपन बीस लाख का बजट प्रस्तुत किया गया है और इसके लिए शुरुआत की गई थी लाडली बहना योजना की पाँच मार्च दो हज़ार तेईस से। इसकी शुरुआत कब की गई है? पाँच मार्च दो हज़ार तेईस से इसकी शुरुआत की गई है।